नमस्कार, आप देख रहे हैं HS BIHAR, मैं हूं आदेशपुरी। मानसून का समय चल रहा है, लगातार बारिश हो रही है और सीमावर्ती जो भी नेपाल से सटे हुए ज़िले हैं और नेपाल में भी तेज़ बारिश हो रही है और इसका खामियाजा ये भुगतना पड़ रहा है कि नेपाल की नदियों में लगातार जल स्तर जो है उनमें वृद्धि होती जा रही है। कोसी, बागमती समेत नौ नदियां जो हैं खतरे के निशान से काफ़ी ऊपर बह रही हैं। ऐसे में बिहार के कितने क्षेत्र जो हैं वो बाढ़ से प्रभावित हो गए हैं, बाढ़ की समस्या बनी हुई है। तो वही आपको बताते चले कि गंडक बैराज में पानी छोड़ने जाने के बाद से गोपालगंज के लगभग तीन दर्जन गांव जो हैं उनका संपर्क टूट गया है, गांव में पानी भर गया है और ऐसे में लोगों को काफ़ी काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। तो वही अगर हम बात करें पूर्वी चंपारण की, तो वहाँ के कितने पंचायत हैं जो कि पताही ब्लॉक जो है उसके अंतर्गत जो जलमग्न है और लगातार जो है पानी में जल स्तर में जो है वृद्धि होते ही जा रही है और ऐसे में लोगों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन इन सब के बीच में एक प्रश्न है कि बिहार में बाढ़ जो है वो काफ़ी बड़ी एक समस्या है और हर एक साल बिहार के एक बहुत बड़े क्षेत्र को इस समस्या से जूझना पड़ता है और इसको लेकर जो है हर एक साल सरकार जो है कमर कसती है कि इस बार व्यवस्था जो है फुल प्रूफ होगी और अगली बार हमें बाढ़ की समस्याओं से निजात मिल जाएगी। बाढ़ जो है एक प्राकृतिक समस्या है, बारिश होती है, लेकिन इसे रोका जा सकता है, इसे इसका अस्थायी निदान हो सकता है। पिछले दिनों पूर्वी जो राज्यों में बाढ़ की समीक्षा बैठक करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि बिहार में जो बाढ़ का है वो अस्थायी निदान खोजा जाए। लेकिन पंद्रह साल से नीतीश कुमार भी हैं, 2008 में कोसी का महाप्रलय भी आया था, लेकिन इसके बाद भी बिहार में हजारों करोड़ रुपए फंड जारी किए जाते हैं बाढ़ को लेकर। उसके बाद जो है अवसंरचनात्मक विकास को लेकर कि बाढ़ ना आए, बांधों तटबंधों के सुरक्षा को लेकर। लेकिन जैसे ही मानसून की शुरुआत होती है स्थिति जस की तस रहती है। हर एक साल जो है बाढ़ जो है बिहार में विकराल रूप धारण करता है और हजारों लोग जो हैं इसके काल में की गाल में समा जाते हैं पैच, और हजारों लोग जो है बाढ़ के कारण उनकी मृत्यु हो जाती है, जान माल का नुकसान होता है और एक बहुत बड़ी आबादी जो है इसी कारण उन्हें पलायन का शिकार भी होना पड़ता है। तो आखिर सबसे बड़ी बात है कि हजारों करोड़ हर एक साल जो है बाढ़ को लेकर आवंटित किए जाते हैं रुपए, लेकिन फिर भी बिहार में आखिर बाढ़ की समस्या क्यों रहती है? क्या इसको लेकर जो है वो कोई अच्छी नीति नहीं बनाई जाती या फिर इसके अस्थायी निदान के कारण नहीं खोजे जाते हैं? आपको बताते चले कि जो जानकार हैं, जो सूत्र हैं या लोगों की खबरें हैं कि बाढ़ जो है बिहार में एक वर्ग है जिनके लिए बहुत ही अच्छा मौका होता है कमाई का और धन बनाने का, क्योंकि इस माध्यम से जो है काफ़ी पैसे आवंटित किए जाते हैं। आपको पुराना एक वाक्य याद होगा जो गौतम गोस्वामी जो आईएएस अफसर थे, उन्होंने बाढ़ राहत घोटाला ही किया था, क्योंकि बाढ़ के समय में इतनी राशि आवंटित की जाती है और बांधों के मरम्मत के नाम पर या फिर उसके बाद राहत एवं बचाव कार्यों के नाम पर बहुत ज़्यादा राशि आवंटित की जाती है और उसमें काफ़ी बंदरबाट होता है। और यही एक प्रमुख कारण जो है जानकार बताते हैं कि बाढ़ का अस्थायी निदान बिहार में नहीं खोजा जाता है और इसे जो है पैसा बनाने का, धन उगाही का एक अच्छा माध्यम बनाया जाता है। जब बाढ़ का प्रलय आता है तो राज्य सरकार और केंद्र सरकार जो है राहत एवं बचाव के लिए बहुत ज़्यादा राशि का आवंटन करती है, क्योंकि इस समय दिखाया जाता है कि कैसे लाखों लोग जो है इसकी चपेट में है, उनके सामने जीवन मरण का सवाल है। और इसी के पीछे जो है ये बंदरबाट चलता है। जो अधिकारी हैं, नेता हैं, या फिर जो ब्लॉक लेवल के, गांव लेवल के जो मुखिया हैं, सरपंच हैं, या फिर जो रसूखदार लोग हैं, इसमें अपने पैसा बनाते हैं। लेकिन हर एक साल जो है बिहार को बाढ़ के कारण अपनी एक बहुत बड़ी मानव शक्ति और बहुत बड़े संसाधन से हाथ धो लेना पड़ता है। तो वही खरीफ की जो फसल है धान की, वो उत्तर बिहार के एक बहुत बड़े क्षेत्र में उसकी खेती नहीं हो पाती है, या होती है तो लेट से होती है, जिसकी उत्पादकता कम होती है। तो बाढ़ जो है बिहार में एक विभीषिका है और विभीषिका के कारण जो है इसका बिहार की गरीबी और पलायन में एक बहुत बड़ा योगदान भी होता है। लेकिन जो भी हमारे राजनेता हैं, जो बिहार की लीडरशिप है, उन्होंने कभी भी बिहार में इस समस्या से निजात देने के लिए कोई अस्थायी समाधान नहीं खोजा। हालांकि शुरुआती दौर में काफ़ी बड़े स्तर पर बांध बनाए गए, लेकिन बाद में उनका रख रखाव ध्यान नहीं दिया गया और उस बांधों के मरम्मत और उनके रख रखाव के नाम पर हर एक साल एक बड़ी राशि का आवंटन किया गया। लेकिन इसमें जो है बहुत ही बड़ा बंदरबाट होता है, क्योंकि जिस तटबंध की हम रक्षा करते हैं वही तटबंध जो है बाद में शुरुआती दौर में ही या तो टूट जाता है या फिर जो आने वाला पानी है उसकी रक्षा नहीं कर पाता है, या फिर हमारा जो कोऑर्डिनेशन जो है नेपाल के साथ वो अच्छे से नहीं हो पाता है, क्योंकि नेपाल जब भी पानी छोड़ता है बिहार में एक बहुत बड़े क्षेत्र पर हजारों एकड़ की भूमि पर जल का कब्जा हो जाता है और ऐसे में वहाँ के लोगों का जीवन जो है काफ़ी दूभर हो जाता है, सड़क मार्ग बाधित हो जाते हैं। फिर से वहाँ पर लोगों को अपने जीवन की रक्षा के लिए तरह तरह के उपाय करने पड़ते हैं। अनेक वीडियो आते हैं, अनेक पिक्चर आते हैं जो काफ़ी हृदय विदारक होते हैं और देखकर अब काफ़ी अफसोस होता है। और लोग जो हैं Facebook पर, ट्विटर पर या फिर अन्य माध्यमों पर बस सरकार को कोसते हैं और फिर इस इसे प्राकृतिक आपदा मान लेते हैं। लेकिन इनका सही तरीके से जो है अस्थायी निदान संभव है और जो पानी आता है ये जल संसाधन है, इसका सही स्तर पर जो है क्रियान्वयन किया जा सकता है, इसका उपयोग किया जा सकता है। और इसके लिए बहुत सारे उपयोग बताए गए हैं तरीके, जो बाढ़ का पानी है उसका संचय करने का या फिर उनको सही दिशा देने का।
उनको ऐसा व्यवस्था करने का जिससे लोगों का जीवन न प्रभावित हो, ऐसे बहुत से उपाय हैं जो जो विशेषज्ञ हैं वो बताते हैं। लेकिन फिर इन फिर भी इन सब के बावजूद जो हमारे लीडरशिप है, जो हमारे अधिकारी तंत्र हैं, वो इस पर खासा ध्यान नहीं देते हैं। बाढ़ की समस्या खत्म होने के बाद से इसे भूल जाते हैं और फिर जैसे ही मानसून की शुरुआत होती है इसको लेकर तैयारियां शुरू कर देते हैं। तो ये हर एक साल चलने वाली एक बिहार में जो है ये प्रक्रिया बन गई है और ये जो है एक बहुत बड़ा वर्ग के लिए कमाई का साधन है और एक बहुत बड़े वर्ग के लिए ये आपदा है जिनमें उनका सब कुछ जो है बर्बाद हो जाता है, जान माल पशु सब चीज़ की हानि होती है, कृषि की हानि होती है। तो Bihar Sarkar को अब ज़रूरत है कि बाढ़ जो है बिहार में इसका कोई स्थान अस्थायी निदान खोजा जाए और इसके अस्थायी निदान के लिए एक मजबूत तंत्र का निर्माण किया जाए, क्योंकि बिहार में बाढ़ जो है सचमुच में विभीषिका है, लेकिन एक अवसर भी है, इसको दूसरे तरीके से निपटा जा सकता है। और आशा ही हम कर सकते हैं कि आने वाली लीडरशिप जो है इसको लेकर कोई अस्थायी निदान खोजेगी जिससे बिहार का जो है कल्याण होगा और ये विभीषिका जो है एक अवसर के रूप में आएगी। तो खैर इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल HS BIHAR को Subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।